नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। कुछ देर पहले आपके बीच एक खबर आई होगी कि उपेन्द्र कुशवाहा इस्तीफा देने पहुंच गए हैं राष्ट्रपति के पास। सारे खबरिया चैनल पर एक खबर चल गई, लेकिन अमित शाह से न मुलाकात हुई उपेन्द्र कुशवाहा की और न ही कोई बात बिगड़ी है और न ही वो इस्तीफा देने राष्ट्रपति भवन पहुंचे हैं। उन्होंने ढाई बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और कहा कि मीडिया को लगता है बहुत जल्दबाजी है, यानी जल्दबाजी में मीडिया कुछ भी खबर चला दे रहा है। तो जाहिर है कि ये बहुत बड़ी खबर थी कि उपेन्द्र कुशवाहा से सीटों के बंटवारे को लेकर अब बात खत्म हो गई है और अब उपेन्द्र कुशवाहा इस्तीफा सौंपने पहुंच गए हैं। लेकिन ये खबर बिल्कुल अफवाह निकली। उपेन्द्र कुशवाहा ने कहा कि उन्होंने मुलाकात जरूर की है, सीट के बंटवारे को लेकर अपनी बात रख दी है कि हमको कितनी सीटें चाहिए और क्यों चाहिए, आधार क्या है हमारे डिमांड का। और उन्होंने कहा कि जिस तरह से कहा जा रहा है कि गठबंधन है, सभी दलों को त्याग करना पड़ेगा, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, तो उपेन्द्र कुशवाहा ने सवाल उठाया कि ठीक है गठबंधन है तो इसमें लाभ घाटे दोनों की हिस्सेदारी होनी चाहिए सबकी, लेकिन लाभ का तो फायदा उन्हें मिला नहीं और घाटे की बात जब आई तो कहा जा रहा है कि सबको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा कि लाभ लेने के लिए दूसरे लोग हैं और सेक्रीफाइस करने के लिए केवल उपेन्द्र कुशवाहा नजर आ रहे हैं। जाहिर है कि उपेन्द्र कुशवाहा सेक्रीफाइस करने को तैयार नहीं है। पिछली बार तीन सीटों पर चुनाव लड़ी थी उनकी पार्टी, तीनों पर उनको जीत हासिल हुई थी। इस बार पांच सीटों की मांग वो कर रहे हैं, तो जाहिर है कि तीन से कम पर तो मानेंगे नहीं और पांच सीटें बीजेपी दे नहीं पाएगी। तो बात अभी चल रही है। यानी अमित शाह से मुलाकात होनी थी उनतीस को, लेकिन अमित शाह से मिलने गए नहीं उपेन्द्र कुशवाहा। आज मंगलवार को गए मिलने तो अमित शाह नहीं मिले, भूपेंद्र यादव उससे मिलना पड़ा उनको और भूपेंद्र यादव के सामने अपनी डिमांड उन्होंने रख दी है। अमित शाह से उनकी अभी तक मुलाकात नहीं हुई है और उपेन्द्र कुशवाहा दरअसल जल्दीबाजी में अब है भी नहीं। मैं आपको इस कहानी का अर्थ समझाना चाहता हूं कि अमित शाह ने 26 अक्टूबर को नीतीश कुमार के साथ मिलकर बिहार में सीट शेयरिंग के 50-50 फार्मूले यानी बराबर बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान करके रालोसपा को काफ़ी नाराज कर दिया था, एलजेपी भी नाराज हो गया था और ये संकेत देने की कोशिश बीजेपी ने की थी दोनों सहयोगी दलों को कि बीजेपी के साथ सभी सहयोगी दलों को भी सीटों की कुर्बानी देनी होगी। नई दिल्ली में जैसे ही ये ऐलान किया अमित शाह ने, बिहार में उपेन्द्र कुशवाहा तुरंत तेजस्वी यादव से मिलने पहुंच गए। अरवल हाउस गेस्ट हाउस में उनकी मुलाकात भी हो गई। कुशवाहा इसे भले एक महज राजनीतिक संजोग बता रहे हैं।
हम सर्किट हाउस अरवल जो बिहार का एक जिला है, सर्किट हाउस है, हेडक्वार्टर है एक जिला का, वहां हम अपनी अपनी पार्टी के कार्यक्रम से गए थे पहले से वहां तेजस्वी यादव जी भी आए हुए थे, हम अपने कमरा में थे, मीडिया के लोग भी थे, उनकी पार्टी के लोग थे, हमारी पार्टी के लोग थे, सैकड़ों लोगों की उपस्थिति में आए, बैठे, चाय पी उन्होंने और फिर वापस गए।
लेकिन राजनीतिक पर्यवेक्षक और पंडित इसका मतलब बखूबी समझ रहे हैं और इस मुलाकात के जरिए उपेन्द्र कुशवाहा ने दरअसल एक तीर से दो निशाना साधा है। एक तरफ तो उन्होंने बातचीत शुरू कर दी है आरजेडी के साथ, दूसरी तरफ बीजेपी पर दबाव बना दिया है। तो अब उसी दबाव की कड़ी का ये हिस्सा है कि आज वो भूपेंद्र यादव से मिले और उन्होंने कहा कि सेक्रीफाइस करने को तैयार नहीं है। उपेन्द्र कुशवाहा की यह तरकीब काम भी आई थी उस समय, जब तेजस्वी से मिले तो बीजेपी पर प्रेशर बना, अमित शाह की तरफ से बातचीत का बुलावा भी आ गया, लेकिन जब बुलावा आया तो उपेन्द्र कुशवाहा पीछे हट गए। यानी उनतीस को सुबह में मीटिंग थी लेकिन वो गए ही नहीं दिल्ली। उनको अमित शाह से मिलने की अब जल्दी नहीं है। अमित शाह के साथ बैठने से पहले वो आरजेडी के साथ सब कुछ तय कर लेना चाहते हैं। तेजस्वी से उपेन्द्र कुशवाहा से मिलने के दूसरे दिन रालोसपा के एक बड़े नेता लालू यादव से मिलने रांची रिम्स पहुंच गए। सूत्रों के अनुसार लालू यादव के साथ बातचीत तो शुरू हो गई है, लेकिन अभी तक कुछ भी फाइनल नहीं हो पाया है। और मैं आपको भीतर की बात बताता हूं कि जो रालोसपा के नेता लालू यादव से मिलने गए थे, उनका भी कहना था कि लालू यादव अब पहले वाले लालू यादव नहीं रहे, उतना कॉन्फिडेंस नहीं रहा और निर्णय तुरंत ले लेने की क्षमता अब नहीं है। उन्होंने कह दिया है कि ठीक है, हम तैयार हैं समझौता के लिए, लेकिन बात तो तेजस्वी यादव से ही करनी पड़ेगी। तो उपेन्द्र कुशवाहा ने अमित शाह के फोन कॉल का को नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया, क्योंकि जब तक आरजेडी से बात नहीं बनती है तब तक कैसे बात करें। उनतीस को अमित शाह के साथ बैठक थी, लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा देर शाम पटना में ही डटे रहे। दिल्ली जाते समय ये भी कह दिया कि अभी तक कोई मीटिंग फिक्स नहीं हुई है, लेकिन सिटी पोस्ट को सूत्रों के हवाले से खबर मिली कि आज मीटिंग है, लेकिन ये मीटिंग होनी थी अमित शाह के साथ, लेकिन हुई दूसरे नेताओं के साथ, अमित शाह नहीं मिले। दरअसल अपने को नजरअंदाज कर नीतीश कुमार के साथ बराबर बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने के अमित शाह के ऐलान से कुशवाहा खासे नाराज हैं। कुछ दिनों से उन्होंने नीतीश कुमार के खिलाफ बोलना तो बंद कर दिया है, लेकिन फिर भी बीजेपी ने नीतीश कुमार के साथ उन्हें बैठक में आमंत्रित नहीं किया। कुशवाहा को इस बात को लेकर काफी नाराजगी है कि भूपेंद्र यादव से उनकी बात हुई, अमित शाह के साथ बैठक होनी थी, लेकिन उसके पहले ही अमित शाह ने नीतीश कुमार के साथ मिलकर सब कुछ फाइनल कर दिया। यानी जो लाभ देना था नीतीश कुमार को दे दिया, और जब घाटे की बारी आई तो कहा जा रहा है कि आप सेक्रीफाइस करिए। अमित शाह नीतीश कुमार के 50-50 फार्मूले का मतलब साफ है कि एनडीए में कुशवाहा की पार्टी रालोसपा के लिए दो और एलजेपी के लिए पांच से ज्यादा सीटों की कोई गुंजाइश नहीं बची है। 2014 में कुशवाहा की पार्टी रालोसपा को तीन सीटें मिली थी और सभी तीन सीटों पर, जैसा मैंने पहले बताया था, काराकाट, जहानाबाद, सीतामढ़ी में सफलता भी मिली थी। ऐसे में कुशवाहा एनडीए में दो सीटों पर मानने को हरगिज़ तैयार ही नहीं होंगे। वे तो तीन सीटों से भी अधिक की उम्मीद लगाए बैठे हैं और आज उन्होंने मिलकर धर्मेंद्र यादव को पूरा बता दिया है कि भाई हमको क्या चाहिए।
लेकिन सवाल ये उठता है कि अब आगे कैसे बात बढ़ेगी। नीतीश कुमार के खिलाफ आग उगलने वाले उपेंद्र कुशवाहा जेडीयू को फूटी आंख सुहा नहीं रहे हैं। जेडीयू पहले ही कह चुका है कि उपेंद्र कुशवाहा कहीं भी रहें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अमित शाह कुशवाहा को अभी भी साथ लेकर चलना चाहते हैं, इसलिए वो कुशवाहा के साथ बैठना चाहते हैं। लेकिन अब उपेंद्र कुशवाहा बिल्कुल जल्दी में नहीं हैं, क्योंकि जब तक वो आरजेडी को पूरी तरह से नाप तोल नहीं लेंगे, अमित शाह को अपने को मापने का मौका नहीं देंगे। उपेंद्र कुशवाहा अब भाव खा रहे हैं और अमित शाह के कॉल्स को नज़रअंदाज कर रहे हैं। बीजेपी ने उन्हें फंसा दिया है और आरजेडी से एक झटके में सब कुछ फाइनल हो नहीं पा रहा है। ऐसे में कुशवाहा ये तय नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्या फैसला लेना चाहिए, किसके साथ जाना चाहिए, किसके साथ रहना चाहिए। कुशवाहा एनडीए गठबंधन के पहले ऐसे नेता हैं जो बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट अमित शाह के कॉल्स को इग्नोर कर रहे हैं, यानी अमित शाह बुला रहे हैं और कुशवाहा नहीं जा रहे थे। अमित शाह जैसे नेताओं को उपेंद्र कुशवाहा का यह जो एटीट्यूड है कितना नगवार गुजर रहा होगा, इसका बाद इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि आज उपेंद्र कुशवाहा की मीटिंग अमित शाह से होने वाली थी, अमित शाह नहीं बैठे उनके साथ और उन्होंने भूपेंद्र यादव को बैठा दिया। यह बताने की जरूरत नहीं है कि अमित शाह इस तरह की बातों को कैसे लेते हैं, कितना गंभीरता से लेते हैं। और फिर भी अमित शाह का अंतिम प्रयास यही है कि उपेंद्र कुशवाहा को समझा बुझाकर एनडीए के साथ रखा जाए। कुशवाहा को करीब से जानने वाले नेताओं का कहना है कि उपेंद्र कुशवाहा क्या करेंगे समझ पाना बहुत आसान नहीं है। वो अपने मन की बात पार्टी के बड़े नेताओं के साथ भी शेयर नहीं करते हैं। वो अमित शाह के साथ बैठकर तुरंत अंतिम फैसला लेने वालों में से बिल्कुल नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा अमित शाह के साथ बातचीत कर सब कुछ अभी खत्म देने, खत्म कर देने के मूड में नहीं है। उन्होंने कहा भी आज कि मीडिया ने चला दिया कि इस्तीफा देने पहुंचे, मुझे इतनी जल्दीबाजी नहीं है। पहले बीजेपी लंबा खींच रही थी, अब उपेंद्र कुशवाहा इसे और ज़्यादा लंबा खींचना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि बीजेपी के को नो कहने से पहले आरजेडी के साथ बातचीत फाइनल हो जाए, क्योंकि आरजेडी के साथ भी बातचीत फाइनल नहीं हुई है। लालू यादव तुरंत डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। उन्होंने कहा तेजस्वी से बात करनी पड़ेगी, तो तेजस्वी से जब बात आगे बढ़ेगी, सब कुछ फाइनल हो जाएगा, तभी उपेंद्र कुशवाहा बीजेपी के अमित शाह के साथ बैठेंगे। लेकिन अब बीजेपी इंतजार करने के मूड में नहीं दिख रही है, लगातार अपने नेताओं को उपेंद्र कुशवाहा से मुलाकात करा रही है। आज उसी कड़ी का हिस्सा था कि उपेंद्र कुशवाहा की मुलाकात हुई बीजेपी के नेताओं से। बीजेपी किसी भी वक्त बड़ा फैसला भी ले सकती है, उन्हें दो सीटों का खुद ऐलान कर सकते हैं, दो सीट दिया आपको, नहीं मानेंगे तो मंत्रिमंडल से बाहर भी कर सकती है। और दरअसल उपेंद्र कुशवाहा भी यही चाहते हैं। उपेंद्र कुशवाहा के जो करीबी हैं उनका कहना है कि कुशवाहा भी यही चाहते हैं कि वो उनको पार्टी से बर्खास्त किया जाए, सरकार से बर्खास्त किया जाए और गठबंधन से बाहर निकाला जाए, यानी बीजेपी को जिम्मेवार ठहराना चाहते हैं पूरी तरह से उपेंद्र कुशवाहा एनडीए छोड़ने के लिए भी। मंत्री पद से खुद इस्तीफा देने के बजाय वो चाहेंगे कि बीजेपी उन्हें सरकार से बाहर करे ताकि उनके समर्थकों के बीच सहानुभूति की लहर पैदा हो और बीजेपी के खिलाफ आक्रोश का भाव पैदा हो, ताकि चुनाव में इसका फायदा मिल सके। सूत्रों के अनुसार बीजेपी से अंतिम बातचीत करने के पहले कुशवाहा आरजेडी के साथ मनमाफिक डील कर लेना चाहते हैं। आरजेडी से उनकी तरफ से छह सीटों की मांग की गई है। आरजेडी सीटें देने को तैयार भी है, लेकिन मनचाही सीटों को लेकर पेच फंसा हुआ है। कुशवाहा अंतिम फैसला लेने में जल्दबाजी नहीं करना चाहते, क्योंकि वो आरजेडी के सुप्रीमो लालू यादव के मन मिजाज से भी अच्छी तरह से वाकिफ हैं। ज़्यादा जल्दबाजी दिखाएंगे तो लालू यादव उन्हें फिर दबा देंगे। उपेन्द्र कुशवाहा 2014 की लोकसभा चुनाव में तालमेल को लेकर सबसे पहले लालू यादव के संपर्क में ही गए थे और उस समय जो लालू यादव ने दांव पेच खेला था उसको अभी तक भूले नहीं हैं। 2014 में जब कुशवाहा सांसद भी नहीं थे और नई पार्टी रालोसपा बनाया था, लोकसभा चुनाव की रणभेरी बजने की लगी थी और उन्होंने सबसे पहले लालू यादव के साथ समझौता करने की कोशिश की थी। 2014 में तालमेल पर बातचीत को लेकर लालू यादव उपेन्द्र कुशवाहा को पटना से दिल्ली और दिल्ली से पटना का चक्कर लगवाते रहे और आखिरी में दो से ज्यादा सीट देने से मना कर दिया। कहा लालू ने कि मैं दिल्ली में हूं, आप दिल्ली आओ। उपेन्द्र कुशवाहा दिल्ली चले गए, 24 घंटे तक 48 घंटे तक इंतजार करते रहे, लालू यादव नहीं मिले और फिर फोन आया कि लालू यादव पटना आ गए हैं, आपको पटना मिलना पड़ेगा। तो उपेन्द्र कुशवाहा को ऐसे ही लालू यादव घुमाते रहे। तो वो बात अभी वो भूले नहीं हैं और कोई रिस्क लेना नहीं चाहते हैं। लालू से मुलाकात नहीं हुई, 48 घंटे के बाद पता चला कि लालू यादव तो पटना पहुंच गए दिल्ली बुलाकर। तो पटना में जब मिले तो लालू यादव ने साफ कर दिया कि चार तो नहीं देंगे, दो सीट देंगे, रहना है तो रहिए। लेकिन उपेन्द्र कुशवाहा फंस गए, अब उनके पास कोई रास्ता नहीं था, एनडीए के साथ गए और वहां भी उनको दबाव में तीन सीटों पर समझौता करना पड़ा। तो अब वो चाहते हैं कि अब कम से कम पांच सीटें उनको मिले, क्योंकि वो बिहार के मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, वो प्रत्याशी हैं, उम्मीदवार हैं, नीतीश कुमार के खिलाफ लगातार आग उगलते रहे हैं। तो दो सीट तीन सीट पर लड़ने से तो उस रूप में उभर नहीं पाएंगे। तो चाहते हैं कि पार्टी की हैसियत बढ़े, पार्टी का जनाधार बढ़ा है, पार्टी के वर्कर्स बढ़े हैं, पार्टी मजबूत हुई है, तो उसी हिसाब से उनको शेयर मिले सीटों के बंटवारे में, लेकिन वो मिल नहीं पा रहा है। तो इंतजार करिए, उपेन्द्र कुशवाहा के बारे में इतनी जल्दबाजी से फैसला लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उपेन्द्र कुशवाहा मजे हुए खिलाड़ी हैं और इंतजार करिए, वो फैसला लेंगे, जरूर लेंगे, लेकिन तब लेंगे जब उन्हें पता चल जाएगा कि लालू यादव के साथ जाना है, लालू यादव के साथ डील पक्की कर लेंगे। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।